Hello everyone, welcome to my channel Subhransu Mondal knowledge share. आप सबको Subhransu Mondal knowledge share channel में स्वागत है।
इससे पहले दो वीडियो में मैंने जो पासपोर्ट क्या होता है, उसका यूज़ क्या होता है एंड पासपोर्ट बनवाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ये मैंने आपको इंफॉर्मेशन शेयर किया था। तो आज जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूँगा वो है पासपोर्ट टाइप, यानी types of passport के बारे में मैं आज आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। देखिए, पासपोर्ट एक्चुअली दो तरह का होता है, एक है fresh पासपोर्ट और एक है री इशू ऑफ पासपोर्ट। यानी fresh पासपोर्ट जो है, आप अगर पहले बार कोई पासपोर्ट आप आ, कोई इंडियन सिटीजन अगर पासपोर्ट बनाना चाहता है तो उनके लिए fresh पासपोर्ट होता है। अगर मान लीजिए कोई Indian citizen first time passport बनवाना चाहता है, वो चाहे वो जॉब पर्पस हो, यहाँ पर बाहर जाने के लिए ट्रैवल पर्पस हो, अगर वो फर्स्ट टाइम अगर कोई इंडियन सिटीजन अगर पासपोर्ट बनाएगा तो वो fresh पासपोर्ट का कैटेगरी में आएगा। और री इशू ऑफ पासपोर्ट होता है, मान लीजिए आपका पासपोर्ट था वो ऑलरेडी एक्सपायर हो गया है, या फिर छः महीना बाद या फिर एक साल बाद आपका पासपोर्ट एक्सपायर होगा, या फिर और भी एक्चुअली बहुत सारे रीज़न होता है कि पासपोर्ट दोबारा बनवाने के लिए। तो आपका मान लीजिए आपका ऑलरेडी पासपोर्ट है एंड वो किसी कारण हमें उसमें कुछ I mean expiry की इशू आ सकता है, उनका एड्रेस चेंजेस होता है, ऐसे बहुत सारे और और भी क्राइटेरिया है। तो इसीलिए अगर वो सेकेंड टाइम थर्ड टाइम यहाँ पर पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो उनके लिए री इशू ऑफ पासपोर्ट होगा। ओके, तो देखिए fresh पासपोर्ट जो है, fresh पासपोर्ट यहाँ पर आप दो टाइप के आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी आप नॉर्मल में भी अप्लाई कर सकते हैं एंड तत्काल में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर नॉर्मल में अप्लाई करेंगे तो आपका ये एक्चुअली आपका पासपोर्ट जो पीएस का है, passport seva kendra, एंड आपका जो लोकल थाना से वेरिफिकेशन होता है, ये एक्चुअली उसके ऊपर आपका डिपेंड करता है। तो जनरली आप आपको ये टू टू थ्री वीक्स और और कुछ कुछ आपका पुलिस स्टेशन वेरिफिकेशन अगर हमें थोड़ा ज़्यादा देर हुआ तो एक महीना के अंदर आपको जनरली मिल जाता है normal पासपोर्ट। एंड आपका अगर कोई अर्जेंट है, मान लीजिए आपका बहुत अर्जेंट है पासपोर्ट बनवाने के लिए, तो आप तत्काल में अप्लाई कर सकते हैं। तत्काल पासपोर्ट आपको विद इन सेवन डेज आपका मिल जाएगा। और देखिए ये जो नॉर्मल एंड तत्काल पासपोर्ट आप यहाँ पर और एक है कि बुकलेट टाइप, यहाँ पर आप देख सकते हैं बुकलेट टाइप बोल के, बुकलेट टाइप मीन्स जो पेजेस, नंबर ऑफ पेजेस दो तरह का होता है, थर्टी सिक्स पेजेस एंड है सिक्सटी पेजेस। थर्टी सिक्स पेजेस में आपका जो पासपोर्ट आपको मिलेगा वो थर्टी सिक्स पेज का होगा, और जो जो सिक्सटी पेज में आपका सिक्सटी पेजेस वाला पासपोर्ट आपको मिलेगा।
तो देखिए यहाँ पर तो fresh passport के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी मैंने आपको बोल दिया, लेकिन जो री इशू ऑफ पासपोर्ट है यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पर री इशू पासपोर्ट कौन कौन एक्चुअली कौन अप्लाई करता है, तो देखिए यहाँ पर आप अगर फर्स्ट पॉइंट देखिए, change in existing personal particulars, मतलब आप अगर जो आपका पासपोर्ट में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो है, जो इन्फॉर्मेशन है, आप अगर वो चेंज करना चाहते हैं, हाँ, हाँ, मान लीजिए आपका एड्रेस आप चेंज करना चाहते हैं, देखिए यहाँ पर मैं अगर क्लिक करूँ, देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पर। यहाँ पर देखिए सिग्नेचर, आप अगर आपका सिग्नेचर चेंज करना चाहते हैं, आपका अपीयरेंस चेंज करना चाहते हैं, आदर्श है, given name, address, spouse name, delete ECR, date of birth, surname, ऐसे बहुत सारे आप अगर आपका जो ऑलरेडी पासपोर्ट है एंड आप चाहते हैं कि उसको कुछ चेंज करें, तो इसके लिए आप री इशू ऑफ पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, सेकेंड में देखिए, सेकेंड में आता है आपका डैमेज पासपोर्ट। डैमेज पासपोर्ट में यहाँ पर मान लीजिए आपका अगर पासपोर्ट में कुछ डैमेज हो गया है, तो I mean कोई फोल्ड हो गया है, या फिर अगर कुछ आई मीन आपका डैमेज पासपोर्ट जो होता है, पासपोर्ट डैमेज अगर हो गया कोई पासपोर्ट, तो आप डैमेज डैमेज पासपोर्ट कैटेगरी में आप अप्लाई कर सकते हैं।
मान लीजिए कोई भी डैमेज हो गया।
और थर्ड में देखिएगा एग्जॉशन ऑफ पेजेस, मान लीजिए जो मैंने आपको पहले कहा था कि 36 पेजेस का पासपोर्ट होता है एंड 60 पेजेस का पासपोर्ट होता है, तो आपका पेज अगर 36 या फिर 60 पेज आपका अगर ख़त्म हो गया, पासपोर्ट आपका जो 36 पेजेस या फिर 60 पेजेस आपका अगर पासपोर्ट है वो अगर ख़त्म हो गया, तो आप एग्जॉशन ऑफ पेजेस में आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद आता है लॉस्ट पासपोर्ट। लॉस्ट पासपोर्ट मतलब है आपका पासपोर्ट कहीं मान लीजिए गुम हो गया है, आप यहाँ पर वो स्टोल हो गया है, तो तो इसीलिए तो, तो इस कैटेगरी में आप लॉस्ट पासपोर्ट बोल के आप अप्लाई कर सकते हैं। हाँ देखिए, इसके बाद आता है validity expire more than three years ago. आपका पासपोर्ट अगर तीन साल पहले आ, अगर वो एक्सपायर हो गया है तो, तो इस कैटेगरी में भी आप पासपोर्ट की पासपोर्ट के लिए I mean री इशू पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आ, और इसके बाद आता है validity expired within three years और ड्यू टू एक्सपायर, और मान लीजिए कि आपका पासपोर्ट तीन साल के अंदर एक्सपायर होगा तो इस कैटेगरी में आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद आता है देखिए, इसके बाद आता है और भी जो है इंफॉर्मेशन, इसमें है कि पासपोर्ट जो हम लोग जो ऑर्डिनरी पासपोर्ट जो होता है, ऑर्डिनरी पासपोर्ट होता है आपका डीप ब्लू कलर का, ठीक है। जो ऑर्डिनरी जो इंडियन सिटीजन है उनका जो पासपोर्ट जो होता है, ऑर्डिनरी जो पासपोर्ट होता है ये है deep blue colour passport. And जो है डिप्लोमेटिक जो पासपोर्ट होता है वो है आपका मैरून कलर का डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, ठीक है। एंड जो ऑफिशियल जो होता है, ऑफिशियल जो पासपोर्ट होता है यह है व्हाइट कलर का पासपोर्ट। तो फ्रेंड्स आपको ये पासपोर्ट का इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगा?
आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो और आपको अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि ऐसे वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मैं आपको हर टाइम मैं आपको दे सकूँ।
फ्रेंड्स, अभी भी आप अगर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.